नुमश्कार दोस्तों, क्लास सेवन्त मारा स्टेट बोर्ड, मैथेमेटिक चाप्ट नुम्बर त्री, एटसेफ एंड लसियम प्रेक्टिसेट 13 में कोशन नुम्बर टू अभी हमें आज लेना है वन तक जो कॉशन्स है, वो इसके पहले जो वीडियो हमने लिया है, उसमें हो चुके है और इस कंसिप्ट के लिए, मतलब इस कॉशन के लिए जो कंसिप्ट था, वो भी हमने इसके पहले जो वीडियो लिया है प्रेक्टिसेट 13 का और शायद पार्ट नूम्बर टू उसमें हमने एक्स्प्लेन किया है तो यह वीडियो देखने से पहले आप वो वीडियो जरूर देखें और वीडियो शुरू करने से पहले आप सभी को अनुरोद है कि चानल को सब्सक्राइब करें लाइक करें अपने दोस्तों में शेयर करें और बिल आइकोन प्रेस करें जिससे कि आपको आने वाले वीडियो के निटिफिकेशन मिल जाएं तो चले शुरू करते हैं तो कॉश्चन काया देखें इसका मतलब कि वह इकवल है उनको आप दिखाईए तो आप देखे 32 और 37 जबकि यह को प्राइम नंबर से को प्राइम नंबर यह भी प्राइंट हमने पहले ले लिया है तो देखे 32 और 37 इनका में HCF और LCM फाइंट करना है तो प्राइम फेक्टरिजेशन में तरसे हमें प्राइम फेक्टरिज फाइंट करना है तो 32 और 37 32 37 37 प्राइम नंबर है तो 37 को सिर्फ 1 से डियाइड होता है तो इन दोनों को कॉमनली डियाइड होने वाला सिर्फ एक नंबर होगा 1 तो यहाँ पे होगा HCF 1 अब जब भी हमें LCM फाइंड करना है और दो नंबर सको प्राइम है जैसे कि सब्स त्रीह उर सिक्स या त्रीह और सेवन है दोनुबे को प्राइम है तो इन दोनों का LCM होगा 3 अंच से ओन, 21 तो वेसे हमें यहाँ पर इन दोनों का LCM find करने के लिए इन दोनों का multiply करना होगा तो 32 into 37 तो 32 into 37 तो हमें यह multiply करना है तो 37 into 32 2 से multiply करें 27 जा 14 बारो 1 326 प्लस 1 7 0 रखे 37 जा 21 बारो 2 339 प्लस 2 11 4 यहाँ पे 8 11 तो 1184 तो LCM होगा 1184 LCM is equal to 1184 अब जो हमें यहाँ पे पूचा गया है कि verify their product is equal to the product of the given numbers their product का मतलब जो HCF और LCM हमने find किया है इनका multiplication तो हम यहाँ पे ऐसे लिख सकते हैं HCF into LCM is equal to HCF into LCM है 1184 तो इन दोन का multiplication 1184 और product of numbers product of numbers product of numbers देखे 32 और 37 है तो 32 into 37 जो numbers है इनका product हमें मेली चुका है 1184 तो इसलिए हम यहाँ पे ऐसे लिख सकते हैं HCF into LCM is equal to product of numbers product of numbers अब यह जो product होता है और HCF-LCM multiplication यह जो प्रॉपर्टी है वो प्रॉपर्टी सिर्फ दो नम्बर के लिए ही apply हम कर सकते हैं नम्बर के लिए नहीं कर सकते है next जो दो नम्बर से हैं वो है 46 और 51 46 और 51 देखे अभी 46 और 51 यह दो को prime numbers हैं कैसे देखे 26 को 2 से अगर हम divide करता है तो 23 आता है 23 prime number और 2 46 को सिर्फ इन दो नम्बर से divide होगा 1 और यह number चोड़के अब 51 को 3 से divide होता है और 17 से तो इन दोनों में common factor कोई भी है नहीं तो common factor नहीं है तो इसका मतलब HCM होता है 1 और LCM होता है co prime है तो इन दोनों का multiplication 51 into 46 अब 51 को हमें 46 से multiply करना है तो 6 और 6, 6, 5 जा 30 यहाँ पे 0, 4 वन्जा 4 4, 5 जा 20 फिर अब इनके addition करिए तो हमें इनका LCM मिल जाएगा 6, 4, 3, 2 2346 तो यह होगा LCM तो LCM है यहाँ पे इलखेंगे 2346 अब LCM है और यहाँ पे HCF है तो इन दोनों का multiplication HCF into LCM तो हगा 1 into 2346 2346 HCF into LCM अब इसके बाद हमें लिखना है product of numbers जो numbers है 46 और 51 46 और 51 इनका multiplication तो इनका multiplication हमने यहाँ पे किया है वही multiplication आ गया है 2346 तो HCF into LCM वही number है product of numbers भी दोनों सेम आ गये तो हम यहाँ पे वही जो हमने statement लिखा था इसके पहले वही हम यहाँ पे लिख सकते हैं तो HCF into LCM is equal to product of numbers तो next question है question number 3 15 और 60 अब देखे 15 और 60 का पहले हमें HCF find करना है तो अब HCF find करने के लिए क्या होता है जब तक हमें इन दोनों को divide होगा तब तक हमें divide करना है और left hand side के जो numbers है उनका multiplication मतलब HCF होता है तो 15 और 30 को 3 से divide होगा 3 5 जा 15 3 2 जा 6 3 0 जा 0 और 5 और 20 5 और 20 दोनों को 5 से divide होगा तो 5 1 जा 5 5 4 जा 20 अब HCF के लिए 3 और 5 का multiplication करना है तो 3 इंटू 5 15 हमें HCF मिल जाएगा अब LCM के लिए हमें क्या करना है यहां के भी numbers और यह दो ही number है इसलिए यहां पर जितने हैं उनका multiplication तो 3 इंटू 5 इंटू 1 1 के लिखने के ज़रूत है नहीं तो 4 लिखे है 3 5 जा 15 15 4 जा 60 3 LCM होगा है 60 अब जैसे के हमें वेरिफाय करने के लिए कहा गया है HCF इंटू LCM इनका product HCF है 15 LCM है 60 इन दोनों का multiplication तो यहां पर एक जिरूर लिखे और 15 से 6 को multiply करिए 15 6 जा 90 तो 900 इनका multiplication आएगा अब इसके बाद हमें product of numbers लेना है इन दोनों का product तो हम यहां पर लेते हैं product of numbers तो इन दो numbers का product देखे 15 इंटू 60 तो वही 60 यहां पर 0 15 इंटू 6 9900 तो वही जो numbers हैं HCF इंटू LCM यहां पर आ गए तो 900 900 तो फिर वही हम statement यहां पर लिखना है HCF इंटू LCM इस इकोल टू product of numbers अब यहां पर जो HCF LCM हमें मिला है 15, 60 वही मिला है यहां पर 15, 16 वही number से तो कैसे होता है 15 से 60 को divide होता है दो numbers अगर होता है उन में से किसी एक number से दूसरे number को divide होगा तो जो greater number होगा वो LCM होगा जो smaller होगा वो HCF होगा next question देखिए 18 और 63 अब 8 प्लस 1 नाइन 6 प्लस 3 नाइन तो दोनों numbers को 3 से divide होता है क्योंकि directly मैंने 9 से क्यों चेक किया है क्योंकि यहां पर 3 odd number है तो दोनों को 3 से divide होगा 3 6 जा 18 2 जा 6 3 जा 3 फिर यहां पर 6 और 21 इन दोनों को 3 से divide होगा 3 2 जा 6 3 7 जा 21 तो जब तक दोनों को divide होता है तब तक हम ने यहां पर divide किया है जो left hand side में अभी numbers होगे उनका multiplication 3 इंटो 3 यह होगा इनका HCM अब यह LCM के लिए हमने left hand side के number तो लेना ही है और जो नीचे बचे हैं यहां पर उनको भी लेना है 2 इंटो 7 तो 3 इंटो 3 यहां पर होगा 9 और यहां पर 7 इंटो 2 14 14 इंटो 9 126 तो 126 LCM होगा HCF होगा 9 अब इनका product HCF और LCM का तो HCF इंटो LCM इस इकोल टो 9 इंटो 126 अब इनका multiplication तो आप करी सकते हैं तो मैं यहां पर directly लिख देता हूँ यह आएगा 1134 तेके हैं यहां पर multiplication होचुका है 9654 बारो 5 920 18 प्लस 5 23 को 3 लिखना है 2 बारो 9 प्लस 1 9 प्लस 2 11 तो यह होगा HCF इंटो LCM अब प्रोडुक्ट अफ नंबर्स प्रोडुक्ट अफ नंबर्स नंबर्स का प्रोडुक्ट अब नंबर्स हैं 18 और 63 तो 18 इंटो 63 अब इनका multiplication होँ यहां पर करेंगे directly 18 3 जा 54 को 4 लिखना है 5 बारो 18 6 जा 108 प्लस 5 113 तो 113 1134 तो उन्हों भी सेम आ गए तो HCF इंटो प्रोडुक्ट इस इकल टो प्रोडुक्ट अफ नंबर्स नेक्स्ट जो नंबर्स हैं वो है 78 और 105 तो इनका हमें HCF और LCM फाइंड करना है तो 78 और 104 अब 78 और 104 अब 78 को और 104 इन दोनों को 4 और 8 है इनिट प्लेस में तो 2 से डिवेड होगा 2,36 2,9,18 2,5,10 2,2,4 अब 39 और 52 इन दोनों को जो भी प्राइम नंबर्स है 2,3,5,7,11,13 17,19 अब इन से हमें चेक करना है 2 से 39 को नहे होगा 3 से होगा 52 को 3 से नहे होगा 5 से नहे होगा 7 से नहे होगा 39 11 से नहे होगा 13,30 और 13,40 तो दोनों को भी 13 से डिवेड होगा तो हमें 13 से डिवेड करना है 13,30,13,40 अब होगा अब HCF जब तक इन दोनों को डिवेड होगा तब तक हमने डिवेड किया है और लेफ्ट अइन से डिवेड के 13 इंटो 2 ये दो नंबर्स का मल्टिप्लिकेशन करो 26 हमें HCF मिल जाएगा अब LCM के लिए हमें जो ये नंबर्स हैं और ये इन सभी का मल्टिप्लाइ करना है तो 2 इंटो 13 इंटो 3 इंटो 4 तो 13 इंटो 3 सरी 13 इंटो 2 26 इंटो 26 मल्टिप्लाइड बाई 12 3 इंटो 4 12 12 से 26 को मल्टिप्लाइ करो तो यहाँ पे 12 सिख जा 72 बोरो 7 12 से 24 प्लस 7 31 तो 312 हमें मिल जाएगा LCM तो जब हमें HCF मिल ही गया है 26 LCM भी मिला है तो हमें इंका मल्टिप्लिकेशन करना है तो HCF इंटो LCM is equal to HCFA 26 इंटो LCM है 312 अब इंका मुल्टिप्लिकेशन हमें करना है 312 इंटो 26 तो 6 2 जा 12 बोरो 1 6 1 जा 6 प्लस 1 7 6 3 जा 18 यहाँ पे 0 लिके फिर 2 से डियाड करें 2 2 जा 4 2 1 जा 2 2 3 जा 6 फिर आभीन के अदिशन 2 7 प्लस 4 11 बारो 1 8 प्लस 2 10 प्लस 1 11 बारो 1 6 7 8 8 112 तो 8 1112 HCF इंटो LCM हुआ अब प्रोड़क्ट आप नमबर्स प्रोड़क्ट आफ नमबर्स हम यहाँ पे लेंगे नमबर जो हैं वो 78 और 104 है तो 78 और 104 का हम यहाँ पे मुल्टिप्लिकेशन करेंगे 104 इंटो 78 तो 8 4 जा 32 अब क्या होता है कि अगर यहाँ पे 0 है तो 8 4 जा 32 आप डारेक्ट लिकिए क्योंकि 8 4 जा 32 को यहाँ पे 2 लिखना है 3 बारो 8 0 जा 0 प्लस 3 मतलब 32 हता है तो यहाँ पे अगर 0 है तो 8 4 जा 32 डारेक्ट लिकिए 8 बन्जा 8 यहाँ पे पिर एक जुरू यहाँ पर रखे 74 जा 28 तो यहाँ पर 28 7 वनजा 7 अब इनके अडिशन करिए तो यह होगा 2 8 प्लस 3 11 बरो 1 8 प्लस 2 10 प्लस 1 11 बरो 1 8 112 तो यहाँ पर इनका मुल्टिप्लिकेशन हमें लिखना है 8 112 8 112 8 112 तो यह दो नमबर्स इकोल हो गए तो यहाँ पर हमें मिला है HCF into LCM is equal to product of numbers तो हम यहाँ पर लिख सकते हैं HCF into LCM is equal to product of numbers तो इस वीडियो में इतना ही दोस्तों जो प्रैक्टिसेट 13 था वो अभी यहाँ पर समाप्त हो चुका है तो नेक्स्ट वीडियो में हम प्रैक्टिसेट 14 के questions solve करेंगे मैं यह चाह रहा था कि जो questions हो वो कम मैं solve करूँ लेकिन एक query आया थी कि आप सभी questions solve करिए तो ठीक है जैसे कि सभी को जिस चीज का फाइदा हो वो अच्छा है तो सभी questions जो है वो मैं solve करता रहूंगा और वीडियो देखने के लिए आप अगर समझ में नहीं आ रहा है तो pause करके देख सकते हैं और अगर तबी नहीं समझ में आ रहा है तो basic में कुछ तो problem हो सकता है तो इसलिए addition, subtraction, multiplication, division और tables आप यह याद करिए पूरा अच्छे तरह से सभी बात में समझ में आ जाएगा तेरी तेरी ठीक है तैंकियो दोस्तों